गुड मॉर्निंग क्लास देखिए, अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है चेक योर फ़ूड ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, ये मतलब आपको करके देखने का चीज़ है। आप इसको करके देखिएगा, बहुत अच्छा लगेगा। हमको बेसिकली क्या करना है, किसी भी आइटम का जो चीज़ हम खाते हैं या पीते हैं, उसकी प्योरिटी चेक करनी है कि कितना वो प्योर है, कितना इम्प्योर है। है ना? जैसे कि हम लोग जानते हैं ना, बाबा रामदेव भी बोलते रहते हैं कि आजकल की दुनिया में मिलावट हो रहा है है ना? खाने पीने की चीज़ों में मिलावट होता है, ऐसा बोलते हैं ना। तो वैसी ही कुछ चीज़ें हैं जो हम लोग डेली बेसिस पे यूज़ करते हैं ना, जो प्रोडक्ट्स या जो भी फ़ूड आइटम, उसमें क्या होता है, कुछ ना कुछ कहीं तरीके से क्या होती है, मिलावट होती है है ना? तो फूड अडल्टरेशंस जो होते हैं उसी को चेक करने के लिए बेसिकली क्या करें, ये जो स्टेप्स हैं, ये जो प्रोसीजर हैं, वो आपको अप्लाई करना चाहिए और आपको एक बार ना घर में फ्री टाइम में करके देखना, ओके? और बताना ये सच में रिजल्टेंट ऐसा मतलब आया कि नहीं आया, क्या हुआ रिजल्ट बोल के, ठीक? तो जैसे दूध की प्योरिटी चेक करनी मान लोगे तो कैसे करेंगे? Put a drop of milk on the polished slanting surface, if it flows leaving a white trail behind then it pure, but if flows without leaving a mark it is adulterated, ठीक? देखो हमको क्या करना है, दूध लेना है, दूध थोड़ा सा चम्मच में लेना है और उसको क्या करना है, ऐसे सरफेस में, मतलब आ, हमारा जो ज़मीन है नीचे, वहाँ पे क्या करना है, स्लैंटिंग सरफेस, पॉलिश्ड सरफेस में थोड़ा सा उसको गिरा देना है, समझ जाओ, है ना, ड्रॉप जो है थोड़ा सा गिरा देना है। अगर वो दूध जो है वो बहा और वाइट वाइट पोर्शन को लेके बहता है ना, अगर वाइट ट्रेल छोड़ता है, इसका मतलब प्योर दूध है, ठीक। लेकिन अगर कुछ भी मार्क नहीं आया उसमें, इसका मतलब उस दूध में कुछ ना कुछ मिलावट है। आ रहा है समझ में? क्योंकि दूध में क्या होती है, मिलावट होती है। सिंथेटिक मिल्क जो है वो थोड़ा सा कड़वा या सूपी जो टेस्ट, मतलब कड़वा टेस्ट भी देता है, है ना, अगर दूध में क्या हो थोड़ा सा मिलावट हो तो। आ रहा है समझ में? And almost soupy after taste and turns yellow on heating. और जब हम गर्म करते हैं ना उसको, तो वो क्या होता है, थोड़ा सा येलोइश बना आ जाता है, मतलब जो जिसमें मिलावट होता है दूध में, ठीक। तो आप इसको चेक करके देखिएगा, दूध वाला किस्सा तो आप कर ही सकते हैं। साथ में सेम आपका हनी वाला दिए है, है ना, इसको भी करके देखना। देखो हनी में भी क्या करते हैं, उसमें भी पानी वानी डाला जाता है, है ना, to increase the bottles quantity. जैसे एक डिब्बे में हम ले रहे हैं, ले रहे हैं ना दो, मतलब उसको जी क्या को बोलते हैं बेटा, हनी को, शहद को, तो उसमें क्या आता है, उसकी क्वांटिटी को बढ़ाने के लिए उसमें पानी वानी भी मिला दिया जाता है। तो उसको चेक करने के लिए क्या करना है, आप रुई लेना, रुई को हनी में डुबाना और उसको ना आ, निकालना और उसके बाद फिर उसको लाइट से, मतलब मतलब मैचस्टिक से, लाइटर से, जिससे भी हो उसको जलाना, ठीक। If there is a water in the jar it won't allow to honey to burn. अगर उसमें पानी है, मतलब मिक्स्ड है पानी या उसमें कुछ मिलावट हुआ है तो वो जलेगा नहीं, है ना, ऑब्वियसली कहाँ जलेगा भाई। लेकिन अगर उसमें पानी नहीं है तो वो जल जाएगा, सीधी सी बात। तो ये एक मतलब ट्रिक है बोलना चाहिए तो चेक करने का। ये बड़ा मेरे को बहुत अच्छा लगा जब मैंने पढ़ी ना, तो मेरे को ऐसा लगा कि ये चीज़ तो मैं भी नहीं जानती थी। और सीरियसली I didn't know about this, मेरे को ये आपसे बताने से पहले मेरे को पता ही नहीं था कि ऐसा भी इसको चेक करते हैं, है ना। तो ये बड़ा मज़ेदार है, आप लोग ने इसको करके देखना, मुझे बताना कि सच में ऐसा रिजल्ट आया कि नहीं आया, ठीक। वैसे बहुत सारे आइटम है, आइसक्रीम है, ग्रीन चिली है ना, इसमें भी मिलावट होता है, बताओ। शुगर है, टी लीव्स, चाय पत्ती, इसमें भी मिलावट होती है। इतनी सारी चीज़ें हैं ना, इवन सोप में, है ना। साइंस वाले जो करते थे, एक बार मैं टेंथ या इलेवेंथ की क्लास में गई थी तो वो लोग प्रैक्टिकल कर रहे थे, मैडम करा रहे थे सोप वाला, शैम्पू वाला प्रैक्टिकल। तो मतलब उन लोग बच्चे लोग मेरे को बोल रहे थे मैम आप कौन सा शैम्पू कर, यूज़ करते हो बताओ, हम लोग बताएंगे कि कितना प्योर है कितना इम्प्योर है, ऐसा करके। तो ऐसे मतलब हर चीज़ में मिलावट होता है। जब आप थोड़े हायर क्लास में जाओगे ना, नाइन टेंथ में जाओगे, तो आपको जो सोप है या वॉशिंग पाउडर है इसका टेस्ट करने के लिए देंगे, टर्बिडिटी टेस्ट बोलते हैं शायद उसको। तो ये पानी का भी चेकिंग होती है, है ना, पानी में भी कुछ मिलावट होता है, हर एक चीज़ में है, है ना। तो आप उसको चेक करिए, है ना, check it by yourself. Actually हम लोग बोलते हैं ना, जो चीज़ हम करके देखेंगे उसमें भरोसा करेंगे भाई, हमको पता रहना चाहिए। सो समथिंग लाइक that आप, आप ट्राई करिए, है ना, बड़ा मज़ा आएगा, एंजॉयबल है ये। आइसक्रीम को आप चेक कर सकते हो, आइसक्रीम में बेसिकली वॉशिंग पाउडर मिलाते हैं बताओ, वाइट कलर देने के लिए, है ना। तो it's give the white sheen and the lightness of the flavour. Squeeze few drops of lemon juice, अगर हमको चेक करना है तो हम उसमें थोड़ा नींबू का रस निचोड़ देते हैं आइसक्रीम में, तो क्या होगा, अगर उसमें बबल निकलने लग गया तो सीधी बात है उसमें तुम्हारा पाउडर मिला है, और अगर बबल नहीं निकला तो नहीं मिला है, ठीक। तो ऐसे आप बाकी चीज़ को चेक करिए, और बताना पड़ेगा नहीं, आप लोग बड़े हो, आप लोग पढ़ सकते हो, है ना, थोड़ा पढ़िए, समझ में आ जाएगा। ग्रीन चिली में भी क्या होता है, ग्रीन चिली में कुछ कलर मिलाया जाता है, है ना, ब्राइट ब्राइट कलर मिलाया जाता है उसको अट्रैक्टिव बनाने के लिए, ठीक। तो उसमें हम लोग क्या करेंगे, आ, उसको मतलब आ, एक कोई आर्टिफिशियल क्या डी डाई मेलासाइट समथिंग कुछ है, उसको मतलब मिलाते हैं किसमें, ग्रीन चिली में, ठीक। तो ये आप ऐसा प्योरिटी को उसकी चेक कर सकते हो, ठीक। To check the purity place on them over a moistened white blotting paper. अब इसमें क्या लिखा है, कोई ब्लॉटिंग पेपर है उसके ऊपर आप इसको रखोगे तो ब्लॉटिंग पेपर के ऊपर, तो वो आपको मतलब आ, बताएगा कि क्या है इसमें कलर प्रेजेंट है कि नहीं है करके। Coloured impression on the blotting paper indicate, अगर उस पेपर में आपका कलर छूट गया, मतलब क्या बोलना चाहिए, पेपर में अगर कलर आया इसका मतलब उसमें कलर मिला था, और अगर नहीं आया तो नहीं मिला था, प्योर होगा तो नहीं आएगा कलर, ठीक। तो ऐसा आप चेक कीजिए, शुगर में भी मिलावट है, अरे समझ में। बिजनेस वर्ड ये बड़ा अच्छा है, बिजनेस वर्ड में कुछ ऐसे बड़े बड़े बिजनेस टाइकून हैं जिनका पहले कुछ अलग नाम था और अभी कुछ अलग नाम है, तो उसको आपको समझाना है। जैसे Telco, it is the old name of which company, आपको बताना है कौन सी कंपनी का ओल्ड नेम टेलको है। मैंने जानबूझ के इसको फिल नहीं किया, एक्चुअली क्या होता है मैं फिल करके रखे रहती हूँ, फिर आप देख देख के फिल कर लेते हो ना, तो आप इसको खुद से मेहनत करेंगे, ठीक। तो ऐसे आपको बस पहचानना है कि where is the headquarter of Coca Cola company, है ना। कोका कोला जो कंपनी हम पीते हैं ना, थम्स अप, कोका कोला, ठंडी के दिन में, सॉरी गर्मी के दिन में आता है ना कोका कोला का जो एड है है ना, ब्रेक है, तो उसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है, ये आप जानिए। The power of knowledge is the tag tagline of which newspaper, तो न्यूज़पेपर वाले लोग भी लिखते हैं ना पावर ऑफ नॉलेज, तो ये जो टैगलाइन है वो कौन से न्यूज़पेपर का है, ये भी क्वाइट ईजी है, है ना, इवन इंटरेस्टिंग भी है। आपको ये जो ऑटोमोबाइल है इसका लोगों को पहचाना है कौन कौन से का है, ठीक, ये आप इसको फिल करिएगा, आपको पूरा समझ आ जाएगा, ठीक है। Rares wonders you can read it by yourself. And the next one is Indian challenge maker. इसमें कुछ ऐसे चैलेंज मेकर हैं जिन्होंने बहुत ही रेडिकल चेंजेस हमारे सोसाइटी में लाया है। जैसे आपको पता है जो टॉयलेट मूवमेंट है, है ना, द सुलभ शौचालय जिसको बोला जाता है, आ, अभी तो मोदी जी ने इनको बहुत ही मतलब प्रमोट किया है, आ, घर में हो शौचालय ऐसे करके उस स्लोगन वगैरह है ना। तो ये जो है इसको फाउंडर है इनके, he is the founder of Sulabh toilet movement in India, born in the Brahman family in Bihar, and after in his after his education he immersed himself in the world of toilet cleaner. Actually ये क्या हुआ, ये जो टॉयलेट बनाओ है ना, ये जो चल रहा है स्वच्छ भारत अभियान करके ही बोलते हैं शायद इसको, तो ये जो है, ये जो इनके फाउंडर हैं वो यही हैं जिनका बगल में आपको डायग्राम दिए हैं, जिनका नाम है I think Bindeshwar पाठक, ठीक। एक्चुअली ये पढ़ाई वढ़ाई के बाद ये टॉयलेट उसमें ही लग गए थे, अपनी लाइफ को मतलब उसमें ही आ, क्या किए, मतलब डेडिकेट कर दिए कि लोगों को क्या करेंगे, टॉयलेट का डिज़ाइन उन्होंने सेटअप किया और बोले कि मतलब लोगों को बाहर जो है शौच के लिए ना जाने दिया जाए, ठीक। इन सब के लिए उन्हें उन्होंने बहुत ही प्रयास किए हैं। He worked a toilet design which did not require a sewer lines but covered with the water into the fertilizer, है ना। तो ये ये सभी चीज़ें इन्होंने इन्वाइट की है। ये टॉयलेट का कंसेप्ट भी इन्होंने लाए हैं, सुलभ एक्सप्रेस जिसको बोलते हैं, ठीक, पब्लिक टॉयलेट्स। तो Sulabh International has evolved as a largest non profitable organisation in India. ये नहीं है कि इनका कोई टारगेट नहीं था कि भाई मेरे को इतना पैसा कमाना है, ये ऐसा इनका कोई टारगेट नहीं था। ये जो इनका टारगेट मेन ये था कि लो, लोगों को क्या करे वो जागरूक करे और उनको फैसिलिटी प्रोवाइड करे, है ना। इनका कोई ऐसे ही मतलब बिजनेस टाइप बिजनेस कॉन्टेक्स्ट से नहीं, ये सिर्फ क्या करने थे, लोगों का मदद करना चाह रहे थे इसीलिए, ठीक। मिल्कमैन ऑफ इंडिया है सेकेंड। मिल्कमैन ऑफ इंडिया आपको पता है, फाउंडर ऑफ वाइट रिवॉल्यूशन बोलते हैं, जैसे सोशल साइंस में पढ़ते होगे, founder of green revolution, founder of whatever, तो सेम जैसे है founder of founder of white revolution, है ना, दूध का जिन्होंने मिल्कमैन ऑफ इंडिया जिनको बोला जाता है। तो ये कौन है आपका, डॉक्टर वर्गीस कुरियन, बगल में इनका डायग्राम दिया है, तो ये हैं उनके। ऐसी ही आपको बहुत बड़ी बड़ी सेलिब्रिटी जो हैं उनकी ही आ, कुछ स्पेशल क्या बोलना चाहिए अचीवमेंट्स, जिन जो चीज़ जो जो उन्होंने क्या किया है हमारे सोसाइटी में रेडिकल एक एक एक्सपोनेंशियली क्या किए हैं? एक्सपोनेंशियली तो नहीं बोलना चाहिए, फिर भी उन्होंने रेडिकल चेंजेस लाए हैं तो उनके बारे में आपको क्या क्या डिस्क्रिप्ट दिया है मतलब डिस्क्राइब किया है उनके बारे में तो आपको बस उनको क्या करना है, समझ, समझना है। ठीक, जैसे एक संपत देवी हैं, संपत पाल देवी, जो बेसिकली थे she found an extraordinary women's movement in 2006 Banda district of Uttar Pradesh, ये उत्तर प्रदेश के हैं, बहुत ही ब्रेव वुमेन थी, उन्होंने गुलाबी गैंग बनाया जिसमें मतलब आ, सो मतलब सोच ये क्या किए थे they the group of strongly fight for the cause that the women should have equal and socio economical cultural and political opportunity as men. तो ये इनका ये कहना था कि भाई जैसे मेंस को जो अपॉर्चुनिटी मिलती है ना, जो लड़कियों को जितना प्रायोरिटी मिलता है, अपॉर्चुनिटी मिलता है, उतना लड़कियों को भी मिलना चाहिए। तो उन्होंने लोगों को इस स्पेशली जो है महिलाओं को जागृत किया, स्पेशली जो है वुमेंस एम्पावरमेंट के लिए इन्होंने काम किया, इसलिए इनको मतलब एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी वुमेन कहा जाता है। And her name is what Sampat Pal Devi and she belongs to Uttar Pradesh. और इनके गैंग का नाम क्या था, इनके ग्रुप का नाम क्या था, गुलाबी gang. As you can see in the saris है ना, they wear generally what pink sari है ना, तो इन्होंने पिंक साड़ी भी पहनी है, तो आपको पता ही चल जाएगा कि गुलाबी तो ऐसी ही है। ठीक, मेट्रो मैन नाम बताने का ज़रूरत नहीं है, metro man of India is obviously E Sreedharan है ना। तो ये इन्होंने इन जो इंजीनियर है ये बेसिकली मेट्रो ट्रेन जो है इस्टेब्लिश किया था, मेट्रो सिटी जो है कोलकाता, आपको तो ऐसे ही पता है। तो ये बाकी सभी चीज़ें आप क्या करेंगे, पढ़ेंगे और समझेंगे। ठीक, ऐसे ही आपको क्या करना है, इसको फिल करना है, समझना है। कंट्री क्विज़ के बारे में दिया है, कंट्री क्विज़ में आपको क्या करना है कि आ, कुछ हिंट दिए हैं पर्टिकुलर कंट्री के बारे में, बस उसको भरना है। जैसे the country still retain its monarchy and it was the first ever national to industrialise. ऐसी कौन सी कंपनी है जिन्होंने पहली बार जो है ए, मतलब इंटर इंडस्ट्रियलाइज किया था अपने आप को, तो ये है यूनाइटेड किंगडम, यूके बोलते हैं ना जिसको, तो ये वो कंपनी मतलब ये जो वो है कौन सी कंपनी है, कौन सी कंट्री है, सॉरी यूनाइटेड किंगडम है। ठीक, तो ऐसे ही आपको हर कंट्री का कुछ ना कुछ क्या दिया है, हिंट दिया है, उसको आपको क्या करना है, समझना है, पढ़ना है और लर्न करना है ताकि आपके फ्यूचर के लिए काम आ सके। ठीक है, जैसे this country was once home to the Byzantine Empire and home of Ataturk. ठीक, तो ये कोई बेंजाइन एम्पायर रहे होंगे पहले, बेंजाइटीन एम्पायर, उनके लिए क्या था, घर था, और होम ऑफ अतातुर्क, अब ये अतातुर्क लोगों का भी घर था, तो ये तुर्क था, तुर्की जिसको भी बोलते हैं नॉर्मली, तो ये वो कंट्री है, है ना। तो ऐसी छोटी छोटी चीज़ें दी हैं। ठीक, लैंग्वेज के बारे में भी दिया है और मतलब हिंट दिया है अलग अलग टाइप से, अलग अलग तरीके से, अब उसको बस उसको क्रैक करना है। ओके, चलिए ठीक है, बाय।